Hello mommies, dear mommies, welcome my channel pregnancy help. My dear mommies, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। डियर मॉमीज, आज की इस वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। जब हम प्रेग्नेंट होते हैं, प्रेग्नेंट होने के बाद जब हमारा टाइम बहुत ही नियरेस्ट होता है डिलीवरी के, कुछ अनयूजुअल सी चीज़ें हमारी बॉडी में होने लगती हैं और हम उनको टॉलरेट करते रहते हैं, बर्दाश्त करते रहते हैं। लेकिन मैं कुछ ऐसे पॉइंट्स आज आपको क्लियर करने वाली हूँ, बताने वाली हूँ, जो कि आपके डिलीवरी के लिए, जो कि आपके बेबी के लिए और आपके लिए, सबके लिए रिस्की रह सकता है। यदि ऐसे सिम्टम्स, ऐसे साइन आपकी बॉडी आपको दे रही है और आपका टाइम बहुत ही ज़्यादा नियरेस्ट है डिलीवरी के, तो डियर मॉमीज़ आप प्रिपेयर हो जाइए। आपको अपनी गायनी से मिल के आना है, चेकअप करवाना है, उसको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना। अक्सर होता क्या है कि जब हमारा डिलीवरी का टाइम पास होता है तो जो मॉमीज़ होती है थोड़ा सा वो ये सोच के अवॉइड करती हैं कि अब तो डिलीवरी का टाइम है, अब बार बार डॉक्टर के पास क्या जाना, जब Labor Pain स्टार्ट होएंगे तभी हम डॉक्टर के पास जाएंगे। लेकिन जो हमारी प्रसव की क्रिया है, जो हमारी डिलीवरी की प्रोसेस है, कम से कम एक वीक पहले ही स्टार्ट हो जाती है और हम उस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, हम उसे डिले करते रहते डिले करते रहते हैं और कंडीशन ऐसी हो जाती है कि कभी-कभी हमारी जो नॉर्मल डिलीवरी के पूरे साइन थे वो सी सेक्शन में हो जाती है। जी हाँ, और आप भी चाहती हैं कि आपकी डिलीवरी एकदम सेफ हो, सी सेक्शन ना हो, तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है जो कि मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए, जब हमारा last week बिल्कुल आ जाता है, हम अपने डिलीवरी डेट के पास होते हैं, तब हमारी बॉडी से जो वेजाइनल डिस्चार्ज काफ़ी मात्रा में होने लगता है। आपको ऐसा लग रहा है कि जो हमारे और नॉर्मल डेज़ थे जो कि हमारे निकल गए हैं, उसके अकॉर्डिंग अब आपको वेजाइनल डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा सा स्टिकी सब्सटेंस निकल रहा है, स्मेल आ रही है, कुछ ब्राउनिश सा कुछ ऐसा आपको डिस्चार्ज हो रहा है, तो ये एक सिम्टम है कि आपको प्रिपेयर हो जाना है, आपको अपनी गायनी को चेक ज़रूर कराना है। ठीक है, इसको आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। नंबर टू, आपको ब्लीडिंग हो रही है, स्पॉटिंग हो रही है, तब भी ये साइन आपके डिलीवरी का हो सकता हो सकता है कि आपका जो वेजाइना का मुंह है वो खुल गया है, आपके सर्विक्स का मुंह खुल गया है, आपका बच्चे का जो हेड डाउन हो चुका है और डिलीवरी उसी दिन हो जाए या थोड़ा सा एफर्ट्स नर्स लगाती हैं या डॉक्टर लगाती है तो आपकी डिलीवरी हो सकती है। तो आप उस चीज़ को भी बिल्कुल इग्नोर ना करें। आपको अगर वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा है या आपको स्पॉटिंग हो रही है, ब्लीडिंग हो रही है, ब्राउन कलर का कुछ स्टिकी सब्सटेंस निकल रहा है, तब भी आपको वो चीज़ बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करनी है, इग्नोर करने लायक नहीं है।
साथ ही साथ कभी ऐसा होता है कि हमें फॉल्स पेन आना स्टार्ट हो जाते हैं और हम उस चीज़ को भी इग्नोर करते हैं। कभी-कभी फॉल्स पेन सोच के हम उस चीज़ को इग्नोर करते हैं, बट वो हमारे नेचुरल पेन होते हैं, ठीक है। अगर आपको कैसे भी पेन हो रहे हैं, लाइक आपको हल्के फुल्के पेन हो रहे हैं, थोड़े थोड़े से टाइम बाद या कुछ मिनट या सेकंड के बाद आपको पेन महसूस हो रहे हैं, आप बिल्कुल डिस्कम्फर्ट हो गई हैं, आपको काम करने में मन नहीं लग रहा, आपका जो पेल्विक एरिया है वो बहुत ज़्यादा भारी भारी हो गया है, आप वॉक भी नहीं प्रॉपर तरीके से कर पा रहे हैं, तब भी आपको अपने डॉक्टर से मिलना है, चेकअप करवाना है। क्योंकि देखिए जब लास्ट के जो 15 डेज़ होते हैं उसमें बच्चे की पोजीशन चेंज हो जाती है, बच्चे के जो गर्दन है उसमें जो अम्बिलिकल कॉर्ड है बच्चे का वो फंस जाता है और तो बहुत सारी ऐसी सिचुएशन आ जाती हैं जो कि करेक्ट डॉक्टर को दिखाकर ही मालूम पड़ पाती है क्या होता है। देखिए ये सारी बात मैं इसलिए आपको शेयर कर रही हूँ कि अभी रिसेंटली मेरी फैमिली में एक डिलीवरी हुई है, सब कुछ नॉर्मल था, सारे साइन नॉर्मल थे, नॉर्मल डिलीवरी होने वाली थी, बच्चे की पोजीशन, बच्चे का weight, water, everything was okay. But क्या हो रहा था कि हम उस चीज़ को नोटिस नहीं कर पा रहे थे, जो हमारे फैमिली में मेम्बर थी कि उनको ना पेन आ रही थी और वो पेन ले रही थी और पेन को बर्दाश्त कर रही थी, बट इस तरीके से पेन नहीं आ रहे थे कि उनको डॉक्टर के पास ले जाया जाए। वो सारे काम भी कर रही थी, ओके थी, लेकिन हुआ क्या कि वो पेन ले रही थी, उसकी वजह से क्या हो गया कि जब डॉक्टर के पास गई तो उन्होंने बताया कि बच्चे के सर में स्वेलिंग आ चुकी है, काफ़ी अच्छी खासी स्वेलिंग है और बच्चे की जो हार्ट बीट है वो भी काफ़ी बढ़ गई है, क्योंकि पेन मदर ले रही हैं, डिलीवरी हो नहीं रही है, कोई इंड्यूस इंजेक्शन वगैरह नहीं लगाए जा रहे, कोई फर्ट्स नहीं किए जा रहे, माँ सिर्फ ये सोच रही है कि हाँ हल्के फुल्के पेन है, ये Labor pain नहीं है। तो इससे क्या हुआ कि वो, वो उनको समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हुई, वो नहीं उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर पाए, फैमिली में भी नहीं, क्योंकि हम ये सोच रहे थे अभी ड्यू डेट अभी एक दो दिन बाद ही है, तो ड्यू डेट से पहले ये सारी चीज़ें हो सकती हैं कि आपको अगर Labor pain हल्के फुल्के से भी महसूस हो रहे हैं तो प्लीज़ आप इमीडिएटली हॉस्पिटलाइज्ड हो जाइए, डॉक्टर को चेक कराइए, डॉक्टर जो भी सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप काम करिए। तो हुआ क्या कि जब हमारी फैमिली में ये सारी चीज़ें हो गई, वो Labor pain लिए जा रही थी, लिए जा रही थी, लेकिन हम हॉस्पिटल उनको नहीं ले गई, तो एंड में क्या हुआ कि बच्चे के सर में काफ़ी सूजन आ गई अच्छी खासी, बच्चे की हार्ट बीट भी काफ़ी बढ़ गई थी, तो जिसकी वजह से इमीडिएटली ऑपरेशन करना पड़ा। अगर हम आ, कोशिश करते नॉर्मल पेन की, हम डॉक्टर से कहते कि आप नॉर्मल करवाइए, तो बच्चे के लिए रिस्क हो सकता था, माँ के लिए भी काफ़ी ये रिस्की रहता है। इसलिए जो नॉर्मल डिलीवरी होने वाली थी वो बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर आकर सिजेरियन हो गई, ठीक है। देखिए कोई भी मदर नहीं चाहती कि सिजेरियन हो, उसका इतना बड़ा स्कार उसके पेट पर आए। एवरी मदर यही चाहती है कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए ताकि वो अच्छा खा सके, अच्छा पी सके, अपनी बेबी के वो इमीडिएट और डिलीवरी के बाद केयर कर सके। तो अगर मेरा कहने का सेंस यही है, जो कि मैंने अपनी फैमिली मेम्बर से ये चीज़ सीखी है और मैं आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ कि आपको हल्के फुल्के भी पेन आ रहे हैं, चाहे वो फॉल्स पेन हो, चाहे वो कैसे भी पेन हो, आपको वो समझ में नहीं आ रहा है, आपके पास आपके जो फैमिली मेम्बर है वो भी नहीं चीज़ को अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, तो प्लीज़ आप अपने डॉक्टर को इमीडिएटली दिखाइए अगर आपको कैसे भी पेन आ रहे हैं, क्योंकि जब बच्चे की हार्ट बीट बढ़ जाती है, बीपी बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा, माँ का भी बढ़ जाता है, बच्चे की हार्ट बीट बढ़ जाती है और माँ पेन ले रही होती है लेकिन वो डॉक्टर के पास नहीं जा रही होती, तो ऐसे में बच्चे की स्वेलिंग सर में आ जाती है, सर बड़ा हो जाता है, बच्चे के जो सर में इंजरी हो सकती है, फिर नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी क्योंकि सर का जो आकार है वो काफ़ी बढ़ जाता है, फिर वेजाइनल बर्थ बच्चे का नहीं हो पाता। तो मॉमीज़ आपको बहुत केयरफुल रहना है। आपके जो last week होते हैं, स्पेशली जो बिल्कुल आपके एक्सपेक्टेड डेट के पास में का जो वीक होता है, उसमें आपको स्पेशली ये सारे सिम्टम्स ध्यान रखने हैं। अगर आपको हल्की फुल्की क्रैम्प्स हो रहे हैं वो भी ध्यान रखना है। नीचे का जो पोर्शन है वो बहुत भारी है, बहुत आप वॉक भी नहीं कर पा रहे हो, तब भी आपको डॉक्टर को चेक कराना है। बच्चे की हार्ट बीट तो बिल्कुल भी आपको नॉर्मल रखनी ही रखनी है, उसके लिए आपको अपने डॉक्टर से हर वीक में जाके चेकअप करवाना होगा। तो अगर ये सारे सिम्टम्स, ये सारे साइन आपको आपकी बॉडी देती है, किसी भी प्रकार का वेजाइनल डिस्चार्ज, आप बहुत ज़्यादा एंजाइटी फील कर रहे हो, आपका बीपी बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट हो रहा है, कभी डाउन हो रहा है, कभी बढ़ रहा है, आप सांस नहीं ले पा रहे हो, ब्लीडिंग हो रही है, तो प्लीज़ ये सारे सिम्टम्स डेंजर साइन होते हैं, इनको इग्नोर ना करें। आप प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास जाएं, जो भी सिचुएशन होगी डॉक्टर आपको कंसल्ट करेंगे और आपकी डिलीवरी करा देंगे। लेकिन आप उनको टॉलरेट करते रहोगे तो हो सकता है आपकी जो नॉर्मल डिलीवरी होने वाली थी वो आपकी सी सेक्शन में चेंज हो जाए। तो प्लीज़ इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो डियर मॉमीज़, इस वीडियो में मैं आपको यही बताना चाहती थी कि यदि आपको हल्के फुल्के भी पेन आते हों तो आप जाकर डॉक्टर से कंसल्ट करिए, क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है, ठीक है। तो डियर मॉमीज़, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सकता है लाइक शेयर करें। मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लेकर आती रहूँगी। मैं नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।